हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टॉपिक करेंगे आर्टिकल्स। वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको कोई डाउट ना रहे बीच में। तो टॉपिक है आर्टिकल्स। आर्टिकल्स सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आर्टिकल्स होते क्या हैं, ठीक है। Use of a and the called articles. Articles किसे कहते हैं? जिसमें ए एन द का यूज करते हैं हम सेंटेंस में नाउन से पहले, तो उसको क्या बोलते हैं? आर्टिकल्स बोलते हैं। और आर्टिकल्स की क्या पहचान है कि ये ऑफन यूज्ड बिफोर नाउन, ये प्राय क्या है, नाउन से पहले यूज किए जाते हैं। दीज आर एडजेक्टिव्स. और ए एन द का क्या बोलते हैं? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव जो नाउन से पहले आते हैं वो क्या होते हैं? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव क्या होते हैं? विशेषण, हिंदी में बोलते हैं जिसको। जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता प्रकट करे उनको क्या बोलते हैं? विशेषण। तो ए एन और द ये क्या है? क्योंकि ये नाउन से पहले आते हैं तो ये क्या है? एडजेक्टिव्स हैं। और मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर है, जो अब मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर है उसमें इनको डिटरमाइंस डिटरमिनर्स कहते हैं, ठीक है। डिटरमाइनर्स कहते हैं इनको, किनको? आर्टिकल्स को, ए एन द का। आर्टिकल अब कितने टाइप्स के होते हैं? आर्टिकल बेटा दो टाइप के होते हैं, एक डेफिनेट आर्टिकल, दूसरा इनडेफिनेट आर्टिकल। डेफिनेट आर्टिकल एक ही होता है द, और इनडेफिनेट आर्टिकल कौन से होते हैं? ए और एन। अब इनडेफिनेट कैसे है ये, ये डेफिनेट कैसे है, इनकी डेफिनेशन थोड़ी सी क्लियर कर लेते हैं हम कि इनडेफिनेट आर्टिकल कौन से होते हैं। सबसे पहले इनडेफिनेट आर्टिकल कौन से? ए और N. Use of a an make nouns position indefinite और अनसर्टेन। ए और एन का यूज किसी भी सेंटेंस में नाउन की पोजीशन को क्या बना देते हैं? इनडेफिनेट बना देते हैं, यानी अनसर्टेन, अनिश्चित बना देते हैं वाक्य में। कैसे? जैसे हम एग्जाम्पल के माध्यम से इसको करेंगे। He saw an old man, उसने किसी ओल्ड मैन को देखा, ठीक है। अब ये नहीं पता कि हमने ओल्ड मैन है कौन, फिक्स नहीं पता कि कौन सा ओल्ड मैन, किसी किसी को देखा, तो ये अनिश्चित है ना, ओल्ड मैन अनसर्टेन हो गया। देर वाज अ किंग, एक बार कोई राजा था या एक राजा था। ए आर्टिकल ए और एन का मतलब एक भी होता है, वन, ठीक है ना। सेंटेंस में वन का काम करता है ए और N. A dog was barking at night, एक कुत्ता रात में भौंक रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे ए क्या है? आर्टिकल है। ये वाक्य वाक्य की क्या, क्या सेंस दे रहे हैं? अनसर्टेनिटी दिखा रहे हैं कि कोई कुत्ता, अब ये नहीं पता टॉमी है जो, इसका कुत्ते का नाम का नहीं पता, ये कुत्ता किसका है, कैसा है, उसका कुछ नहीं बता रखा, बस a dog was barking at night, एक कोई कुत्ता, एक रा, कुत्ता रात में भौंक रहा था, ठीक है। देर वाज अ किंग, अब किंग का ये नहीं पता कि किंग महाराष्ट्र का किंग था या अवध का राजा था, कौन सा राजा था, ये नहीं पता, ये अनसर्टेन बताया कि कोई राजा था, एक राजा था, ठीक है। इनडेफिनेट आर्टिकल आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब देखो डेफिनेट आर्टिकल कौन सा होता है। डेफिनेट आर्टिकल एक ही होता है, द.
ठीक है। Use of the make nouns position definite, certain बना देता है वाक्य में। अब एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे कि the position को डेफिनेट कैसे बनाता है। अब देखो example, the house in which I live is new. वो घर जिसमें मैं रहता हूँ वो क्या है, नया है। तो हाउस कौन सा हाउस जिसमें मैं रहता हूँ, तो इसमें क्लियर कर रखा है ना ना उनको कि जिसमें मैं रहता हूँ वो हाउस क्या है, नया है। तो ये सर्टेन हो गया। अब देखो, this is the pen which I have bought, ये वही पेन है, ये वो पेन है जो मैंने खरीदा है। The gold of Nepal is cheap. अब नेपाल का गोल्ड, गोल्ड कौन सा है, नेपाल का, ठीक है, वो चीप है, वो सस्ता है। तो यहाँ पे the gold का मतलब है कि वो नेपाल का गोल्ड, ठीक है, डेफिनेट बता, बना रखा है इस वाक्य को। क्यों? क्योंकि इसमें डिफाइन कर रखा है कि गोल्ड किसका है, नेपाल का, ठीक है। पेन कौन सा है, जो मैंने खरीदा था। हाउस कौन सा, जिसमें जिसमें मैं रहता हूँ वो कैसा है, नया है। तो हाउस, हाउस नाउन है। जो सब्जेक्ट होता है और जो ऑब्जेक्ट होता है वो या तो नाउन होता है या प्रोनाउन होते हैं। तो नाउन से पहले जो लगते हैं वो क्या होते हैं, आर्टिकल्स होते हैं। देखो पोजीशन, पोजीशन ऑफ नाउन हम वाक्य में कैसे पहचानेंगे कि देखो कई बार एरर आ जाते हैं सेंटेंस में कि कई बार ए पहले दे, लगा देते हैं, एन पहले लगा देते हैं, नाउन बाद में लगा देते हैं। तो आप कैसे पहचानोगे कि आर्टिकल की पोजीशन यही है? तो उसके लिए कुछ एक रूल है, ए और एन द, इसके बाद नाउन, ये हमेशा नाउन से पहले आएंगे, ए एन और द. जैसे I have a book, अब बुक क्या है, नाउन है, तो नाउन से पहले क्या आ गया, a. He has an umbrella, umbrella से पहले अम्ब्रेला क्या है, नाउन, तो इससे पहले क्या आ गया, an. The cow has a tail, गाय की एक पूंछ है, तो टेल से पहले देखो टेल भी नाउन है और काउ भी नाउन है, तो इनसे पहले आर्टिकल का यूज हो रखा है। दूसरा देखो A N the, अगर एडजेक्टिव आ जाए, नाउन से पहले एडजेक्टिव आ जाए, ना, नाउन की जो विशेषता बताई वो एडजेक्टिव होते हैं, अगर एडजेक्टिव आ जाए तो हम नाउन से पहले नहीं यूज करेंगे, एडजेक्टिव से पहले A N use करेंगे, बीच में एडजेक्टिव यूज होगा उसके बाद नाउन होगा, ठीक है। अब अगर हम नाउन के बाद यहाँ पे एडजेक्टिव के बाद नाउन से पहले अगर हम A N the use करेंगे तो सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। देखो she is an intelligent girl, अब यहाँ पे गर्ल क्या है, नाउन है, इंटेलिजेंट क्या है, गर्ल की विशेषता, गर्ल कैसी है, इंटेलिजेंट है, तो ये एडजेक्टिव है इंटेलिजेंट, और गर्ल क्या है, नाउन। तो हमने ए एन का यूज कब किया, एडजेक्टिव से पहले तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है। अगर हम ऐसे लिख दें this is intelligent a girl तो ये रॉन्ग हो जाएगा ना, ये इनकरेक्ट हो जाएगा सेंटेंस। तो करेक्ट मेथड क्या है कि अगर एडजेक्टिव आ जाए नाउन से पहले तो एडजेक्टिव से पहले हम ए एन का यूज करेंगे। सेकंड एग्जांपल देखिए, Monica has a long stick, Monica के पास एक लंबी स्टिक है, तो आ स्टिक नहीं लगाएँगे। अगर हम देखो ऐसे बोलेंगे Monica has long a stick, तो इस सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा। करेक्ट क्या है, Monica has a long stick. Tendulkar is the best player, तो यहाँ पे देखो प्लेयर, प्लेयर क्या है, नाउन, यहाँ पे भी स्टिक क्या थी, नाउन, नाउन से पहले बेस्ट, बेस्ट मतलब सबसे अच्छा, तो ये क्या है, इसकी क्वालिटी बता रखी है, प्लेयर की क्वालिटी क्या है, क्योंकि वो सबसे अच्छा है, तो ये एडजेक्टिव हो गया, एडजेक्टिव से पहले हमने दा का यूज कर दिया। यहाँ पे भी स्टिक कैसी थी, लंबी, लॉन्ग स्टिक थी, तो स्टिक की विशेषता क्या है, लॉन्ग है, इससे पहले हमने आर्टिकल यूज कर दिया। थर्ड रूल क्या है, अगर सेंटेंस में नाउन दे रखी है, एडजेक्टिव दे रखी है, उससे पहले एडवर्ब भी दे रखी है, तो हम एडवर्ब से पहले the A N the का यूज करेंगे, फिर एडवर्ब होगी, एडवर्ब के बाद एडजेक्टिव होगा, फिर नाउन होगी। ठीक है, देखो example, she is a very intelligent girl. ठीक है, अब देखो गर्ल क्या है, नाउन, नाउन की विशेषता क्या है, वो इंटेलिजेंट है, ये एडजेक्टिव हो गया। अब वेरी क्या है यहाँ पे, वेरी क्या है, एडवर्ब है। देखो एडवर्ब बेटा कई बच्चे कहते हैं कि एडवर्ब तो वर्ब की विशेषता प्रकट करती है, एडवर्ब है जो वर्ब की भी विशेषता प्रकट कर सकती है और एडजेक्टिव की भी विशेषता प्रकट करती है सेंटेंस में। तो एडवर्ब क्या है, एडवर्ब जो एडजेक्टिव की विशेषता भी प्रकट करे और वर्ब की विशेषता भी प्रकट करे, दोनों की विशेषता प्रकट कर सकते हैं एडवर्ब। ठीक है, तो यहाँ पे एडवर्ब की विशेषता, एडजेक्टिव की विशेषता, एडवर्ब यहाँ पे वेरी के, वेरी क्या है, एडवर्ब है, तो एडवर्ब से पहले हमने ए का यूज किया है सेंटेंस में। She is a very intelligent girl, तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगर हम ऐसे करेंगे she is very an intelligent girl, तो सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा ग्रामेटिकली। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल देखो, she is the sorry he is the very best player, तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है। कई बच्चे ये सोचते हैं कि बेस्ट से पहले द लगाना है, अगर वेरी ना होता तो आप बेस्ट से पहले द लगाते, लेकिन अगर एडवर्ब दे रखा है ना, एडजेक्टिव से पहले एडवर्ब दे रखा है, तो हम एडवर्ब से पहले द लगाएँगे। क्लियर है।
अब कई सेंटेंस में वैसे the very लिखा होता है, the very, तो बच्चे कहते हैं कि वेरी से पहले द तो लगता ही नहीं। The very का मतलब हो जाता है वही, ठीक है। यहाँ the very मतलब नाउन पे जोर देने के लिए हम वेरी का यूज करते हैं। जैसे this is the very girl, ये वही लड़की है। वही लड़की मतलब जिसके बारे, बारे में हम पहले से जानते हैं कुछ, उसी के बारे में बताएंगे ना, ये वही लड़की है, उसके बारे में पहले से हम मिल चुके हैं या कुछ हम उसके बारे में इन्फॉर्मेशन पता है हमें, तभी तो बोल रहे हैं ना this is the very girl. The very का गर्ल का मतलब है कि वही लड़की है, तो हम गर्ल पे जोर डाल रहे हैं, नाउन पे जोर डाल रहे हैं। लास्ट में गर्ल क्या है, नाउन, नाउन पे जोर डालने के लिए the very का यूज हुआ है। अब लास्ट रूल देखिए, सेकंड लास्ट, जैसे such, what, many, rather, half. अगर सेंटेंस में ये वर्ड हो such, what, many, rather, half, अगर ये हो तो इसके बाद एन, ए एन का यूज होगा, फिर नाउन आएगी, मतलब नाउन से पहले ए एन लगेगा, इन वर्ड्स के बाद ए एन लगेगा। देखो जैसे such a girl, what a fool, many an inkpot, rather an idea, half an hour, many a book. लेकिन अगर मैनी के बाद बुक्स हैं, अगर इनके बाद प्लूर, प्लूरल नाउन है, प्लूरल मतलब बहुवचन, प्लूरल नाउन है, तो क्या होगा, ए एन का यूज नहीं होगा। अब देखो जैसे कुछ एक वर्ड है जैसे such, what, many, rather, quite, फिर ए एन और एडजेक्टिव। देखो यहाँ पे एडजेक्टिव नहीं था, अगर सच, what, many in words के बाद एडजेक्टिव नहीं है, नाउन है बस, तो नाउन से पहले ए एन यूज करेंगे। अगर नाउन से पहले एडजेक्टिव भी दे रखा है तो एडजेक्टिव से पहले हम ए एन यूज करेंगे, जैसे हमने पहले किया था। अब देखो such a beautiful girl, what a big fool, ठीक है, अ सच नहीं करेंगे यहाँ पे, अ सच करेंगे तो इनकरेक्ट हो जाएगा सेंटेंस। अ सच ब्यूटीफुल गर्ल तो गलत हो जाएगा। हम करेक्ट कैसे लिखेंगे, सच अ ब्यूटीफुल गर्ल। यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल देखिए, what a big fool, ठीक है। लास्ट देखिए, how, so, to, as, अगर ये सेंटेंस में है और फिर एडजेक्टिव दे रखा है तो हम एडजेक्टिव से पहले नहीं लगाएंगे ए एन, एडजेक्टिव के बाद लगाएंगे। ये थोड़ा अलग रूल है, इसको ध्यान से रखना, वर्ड को याद रखें। How, so, to, as. अब एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर करेंगे, जैसे how beautiful a girl is she, कि वो कितनी ब्यूटीफुल लड़की है। देखो ऊपर सच था, such a beautiful girl, what a big fool, यहाँ पे वर्ड्स अलग हैं। देखो how, so, to, as, ये आपने याद करके रखने हैं। इनसे पहले अगर एडजेक्टिव है और नाउन है तो हम एडजेक्टिव और नाउन के बीच में ए एन का यूज़ करेंगे। How a beautiful girl she is, she is sorry it is so fine a day. तो सो सो का यूज़ हुआ ना। फाइन क्या है? डे, देखो डे यहाँ पे नाउन है, डे क्या है? नाउन। नाउन से पहले फाइन, डे कैसा है, दिन कैसा है, फाइन है, अच्छा है, तो फाइन क्या है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव से पहले और नाउन, सॉरी नाउन से पहले और एडजेक्टिव के बाद में हमने आर्टिकल यूज किया है, तो ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है। तो इन वर्ड्स को आपने ध्यान में रखना है। जैसे अब लड़की कैसी है, गर्ल कैसी है, ब्यूटीफुल है, गर्ल क्या है? नाउन, और ब्यूटीफुल क्या है? एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव के बाद हमने यूज किया है ए और एन। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं यूज ऑफ आर्टिकल्स। हमने अभी तक किए हैं आर्टिकल्स की पोजीशन कैसे कैसे हो सकती है सेंटेंस में, हम कैसे पहचानेंगे कि आर्टिकल कहाँ आना था। अब हम यूज ऐसे करेंगे आर्टिकल्स को। आर्टिकल्स में ए ए का यूज होगा, सेंटेंस में एन का यूज होगा, हम ये कैसे पहचानेंगे? देखो कई सेंटेंस में आ, कई बच्चों ने बचपन से ही रट रखा है कि जो वावल साउंड होती है ना, वावल, वावल कितने होते हैं? पांच वावल होते हैं, ए ई आई ओ यू. ये आप जब किड्स थे ना, छोटे बच्चे थे नर्सरी केजी के, तब आपको सिंपल वे में सिखाने के लिए कि अगर ये वर्ड दिख जाए, ये पांच वावल हैं, तो इनसे पहले अगर शब्द आ जाए तो एन लगा दे रही हो, ये वर्ड दिख जाए तो, नहीं तो ए लगा दियो। चलो वो सेंटेंस आप बचपन में था, आप अब बड़े हो गए हम, अब आपने सिर्फ साउंड देखनी है, वावल साउंड देखनी है। वैसे तो देखो अल्फ़ाबेट कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट होते हैं इंग्लिश में, ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट होते हैं, लेकिन साउंड इंग्लिश में फोर्टी फोर होती है, ठीक है। इंग्लिश में ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट की फोर्टी फोर साउंड होती हैं, ठीक है। फोर्टी फोर साउंड में से आपकी ट्वेंटी फोर साउंड तो होती है कॉन्सोनेंट और ट्वेंटी साउंड होती है वावल की, ठीक है। खैर ये तो आप साउंड का चैप्टर करेंगे तब सीख लेंगे। आप सिंपल वे में सिर्फ इतना याद रखें कि अगर वावल साउंड आ जाती है तो हमने एन लगाना है, ठीक है। अगर कॉन्सोनेंट साउंड आती है तो हमने ए लगाना है, ठीक है। अब कैसे याद करोगे, हिंदी में आपको एन आर आते हैं, देखो ए, ए आ ई, अगर ए आ ई ए, आ, ई, बड़ी ई, उ उ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ठीक है, ये जो ग्यारह स्वर होते हैं, इनको याद रखना आपने। अगर ये साउंड है सेंटेंस में तो आपने एन लगाना है। अगर क से आगे बाकी साउंड है तो ए लगाना है। ये याद रहेगा। अगर हिंदी में स्वर, हिंदी में स्वर को पहचान लीजिए कि ए, आ, ई ई, उ ऊ, ये अगर ये ग्यारह साउंड दिख रही है सेंटेंस में, आ, ये साउंड आ रही है तो एन लगाएँगे, नहीं तो ए लगाएँगे। ठीक है, कई वर्ड्स देखो सेंटेंस, कई वर्ड्स स्टार्ट तो कॉन्सोनेंट से होते हैं, लेकिन साउंड कैसी देती हैं, वावल। क्योंकि कई बार क्या हो जाते हैं कि वो साइलेंट वर्ड हो जाते हैं। जैसे हमने कोई भी वर्ड किया, जैसे यूनियन कर लिया, अब ये यू से शुरू हो रहा है ना, यूनियन, you क्या है, A E I O U, U तो वावल है, लेकिन साउंड कैसी आ रही है, यह यग वाली, तो यह क्या है, व्यंजन है, ठीक है ना, कॉन्सोनेंट है, तो हमने क्या लगाया इससे पहले, ए लगाया। तो सिंपल सा फंडा है कि वर्ड देख लेना, फर्स्ट लेटर देखना वर्ड का, ठीक है, फर्स्ट साउंड देखनी है। फर्स्ट लेटर अगर कॉन्सोनेंट है और साउंड भी कॉन्सोनेंट है तो हम यूज करेंगे ए, ठीक है। कॉन्सोनेंट वर्ड है, वावल साउंड है तो हम एन यूज करेंगे। साउंड देखनी है हमने, वावल साउंड, ठीक है, वावल है, वावल साउंड है तो एन ही यूज करेंगे। अगर वावल से स्टार्ट हो रहा है लेकिन साउंड दे रहा है कॉन्सोनेंट की तो हम ए यूज करेंगे। आपने सिर्फ सिंपल याद करनी है साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड है तो ए, वावल साउंड है तो एन। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। कुछ एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम देखो इनको क्लियर करने की कोशिश करते हैं। ओनेस्ट, अब देखो शुरू से, शुरू तो ये एच से हो रहा है ना, एच तो क्या है, कॉन्सोनेंट है, लेकिन साउंड कैसे दे रहा है, ओनेस्ट, ओनेस्ट, ठीक है, ओ साउंड है तो क्या यूज होगा, एन यूज होगा। एयर, ठीक है ना, एक तो देखो हेयर होता है बाल, लेकिन ये है हेयर, वो जो उत्तराधिकारी के रूप में होता है, तो इससे पहले भी क्या लगा, एन। एक्सरसाइज, एक्सरसाइज, तो ए साउंड आ रही है ना, तो क्या आ गया, N. Indian, E, first sound देखनी है अपने, बा, बाकी साउंड नहीं देखनी, फर्स्ट लेटर फर्स्ट साउंड, तो इन, तो ई साउंड है तो क्या लगा, एन। अगली, यू से स्टार्ट हो रहा है, यू क्या है, वावल, साउंड भी क्या आ रही है, वावल, अगली, अ साउंड आ रही है तो एन। अब नेक्स्ट देखिए you, utensil, sound कैसी आ रही है, यह, यह क्या है, व्यंजन, तो क्या लगेगा, व्यंजन साउंड, व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट होते हैं व्यंजन, वावल होते हैं स्वर। अगर स्वर साउंड है तो एन लगाना है, व्यंजन साउंड है तो क्या लगाना है, ए लगाना है। तो साउंड कैसी है? व्यंजन, तो हमने क्या लगाया? ए। वन, देखो साउंड वावल है ओ, लेकिन साउंड कैसी आ रही है? व। व साउंड क्या है? व्यंजन, कॉन्सोनेंट, तो हम क्या यूज करेंगे? ए। नेक्स्ट देखिए एम ए एम एम, तो साउंड क्या है? ए, तो हमने क्या लगाया? एन, क्योंकि ए स्वर है ना, स्वर। एन सी सी एन, तो साउंड क्या है? फर्स्ट ए, तो क्या लगाया? एन। आवर, आवर, हावर नहीं है ये, एच से स्टार्ट हो रहा है, आवर, आवर, तो क्या लगाया? एन। एच, एच कैसे लिखेंगे? एच ए, तो क्या लगाया? एन। यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, ठीक है, तो यह साउंड है तो क्या लगा? ए, क्योंकि ये कॉन्सोनेंट है ना। यूनि, यूनिफॉर्म, यह, यह है तो ए। अब वन, ठीक है, वन रुपी नोट, तो वन वह क्या है? व्यंजन है, तो व्यंजन से पहले क्या लगना है? ए। ऐसे ही आपके बुक्स में और सारे एग्जाम्पल हो गए, आप उनसे क्लियर कर सकते हो, स्क्रीनशॉट लेना तो आप ले सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जैसे आपको सेंटेंस में कई बार देखो ऐसे आर्टिकल्स मिल जाते हैं, लेकिन उनका मीनिंग कैसे होगा? There was a king of Magadh, ठीक है, मगध का एक बार एक राजा था। अब ये नहीं पता कि राम था, सीता था, को, मतलब कौन था राजा, ठीक है। तो ए, एक बार एक राजा था, मतलब कोई राजा था, इसका मतलब यहाँ पे एक की सेंस क्या आ रही है? एक की सेंस नहीं आ रही, कोई की सेंस आ रही है, एक बार एक कोई राजा था, ठीक है। The train runs eighty kilometres an hour, ठीक है। देखो आवर से पहले हमने ए एन यूज कर दिया, एन, एन यूज कर दिया, इसका मतलब है कि हमने आर्टिकल्स यूज कर दिया, लेकिन आर्टिकल्स का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे? प्रति, ठीक है ना, ईच एवरी, तो ऐसे साउंड हो सकती है। Run, the train runs eighty kilometres an hour की ट्रेन्स अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा चल। नेक्स्ट देखिए, rice is sold at rupees fifteen a kilo, कि राइस बिक रहे हैं किस, कितने, एक किलो, कितने रुपए किलो? पंद्रह रुपये प्रति किलो। तो ए का मतलब यहाँ पे प्रति किलो है, प्रत्येक प्रति किलो पंद्रह रुपये, प्रत्येक मतलब प्रत्येक एक किलो पे पंद्रह रुपये, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट सेंटेंस, कई बार हमें लिखता है ही वा, ही is a Kalidas. यहाँ पे देखो वैसे तो प्रॉपर नाउन से पहले आर्टिकल नहीं लगता, लेकिन यहाँ पे ही is a Kalidas, वो कालिदास जैसा है। हम अगर प्रॉपर नाउन को हमने कॉमन नाउन की तरह दिखाना है, सेंटेंस में हमने प्रॉपर नाउन को कैसे दिखाना है, कॉमन नाउन की तरह यूज करना है, तो हम क्या करेंगे, आर्टिकल का यूज करेंगे, ए एन का यूज कर देंगे, तो वो प्रॉपर नाउन कैसी दिखेगी, कॉमन नाउन जैसी दिखेगी। You are a Tendulkar, तुम तेंदुलकर हो, तेंदुलकर जैसे हो, मतलब तेंदुलकर नहीं हो, तेंदुलकर तो नहीं हो सकते ना, तेंदुलकर ही तेंदुलकर रहेगा। यहाँ पे ए का यूज कर दिया कि तुम, तुम तेंदुलकर जैसे हो, तो हमने प्रॉपर नाउन को कैसे यूज किया है, कॉमन नाउन की तरह यूज किया है। अगर हमने प्रॉपर नाउन को कॉमन नाउन की तरह यूज करना है तो हम आर्टिकल यूज करेंगे। अब देखो मीनिंग को समझने की कोशिश करना नेक्स्ट सेंटेंस का। देखो सिक्स पे लिखा है a black and white cow, next लिखा है a black and white and a white cow. अब दोनों में डिफरेंस क्या है, देखो अगर हमने कोई भी एडजेक्टिव यूज करना है तो जितने हम एडजेक्टिव यूज, यूज कर रहे हैं, अगर हमने उतने ही आर्टिकल यूज किए हैं तो उतने ही कैंडिडेट भी ज़्यादा हैं। अगर एक आर्टिकल यूज किया है तो मतलब एक ही कैंडिडेट है। देखो यहाँ पे a black and white cow, यहाँ पे एक ही गाय है, वही ब्लैक एंड वाइट है, वही काली भी है और सफ़ेद भी है, ठीक है। यहाँ पे होगी एक काली और सफ़ेद गाय। लेकिन अगर सेवन सेंटेंस देखें, a black and white a white cow, यहाँ पे एक तो गाय कैसी है, ब्लैक है, और एक कैसी है, वाइट है। यहाँ पे दो गाय हैं, ठीक है, और यहाँ पे कितनी है, एक। समझ में आया डिफरेंस? एक ए लगाने से हमारे मीनिंग कैसे चेंज हो रहे हैं। यहाँ पे a black and white cow, मतलब एक गाय की बात हो रही है, वही ब्लैक एंड वही वाइट है, ब्लैक एंड वाइट है वो। यहाँ पे a black and a white, यहाँ पे एक तो ब्लैक है और एक क्या है, वाइट है, यहाँ पे दो गाय हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, a mister Mohan wants to talk to you. हम जैसे किसी को बता रहे हैं या जैसे आपके फादर पूछ रहे हैं कौन आया है, तो हम कह रहे हैं अ मिस्टर मोहन, मतलब उसने नाम तो बता दिया कि वो मोहन है, लेकिन हम तो नहीं जानते ना उसको। हम क्या बोलेंगे, अ मिस्टर मोहन, मतलब कोई मिस्टर मोहन आपसे बात करना चाहता है, मतलब वो हमारा अननोन है। ए क्या बना रहा है, अनसर्टेन। सेंटेंस में शुरू में बताया था कि जो ए और एन है ना इनडेफिनेट आर्टिकल, वो इनडेफिनेट बना देते हैं, अनसर्टेन बना देते हैं पोजीशन को। तो a mister Mohan wants to talk to you, कि कोई मिस्टर मोहन आपसे बातचीत करना चाहता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। अब आपने पहले ही क्लियर कर लिया, अब इनका मीनिंग बताओ आप मुझे कि क्या हुआ। A clerk and cashier, a clerk and a cashier.
I hope आपने सोच लिया होगा। देखो अ क्लर्क एंड कैशियर, इसका मतलब है कि एक ही कैंडिडेट है, वही क्लर्क है और वही कैशियर है, ठीक है। यहाँ पे a clerk and a cashier, इसका मतलब है एक तो क्लर्क है और एक कैशियर है, कैंडिडेट कितने हैं, दो। अब हम करते हैं no use of A N कि सेंटेंस में कई जगह ऐसे होते हैं कि ए एन का यूज ही नहीं करना होता और हम यूज कर देते हैं और हमारा सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाता है। तो वो कौन सी कौन सी सेंटेंस में हमने बातें ध्यान में रखनी है कि जहाँ पे हमने आर्टिकल यूज नहीं करना। देखते हैं before proper noun, proper noun से पहले, प्रॉपर नाउन पता है ना, किसी का प्रॉपर नेम ही प्रॉपर नाउन होता है, चाहे जगह का नाम हो, वस्तु का नाम हो, स्थान का नाम हो, तो वो प्रॉपर नाउन, नाउन के चैप्टर में आप कर चुके हो ये। Before proper noun, proper noun से पहले कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। जैसे वी लिव इन बिहार, हम बिहार में रहते हैं, तो क्या है, प्रॉपर, प्रॉपर नाम है बिहार, किसी स्टेट का नाम प्रॉपर है, तो हम ये नहीं कह सकते we live in a Bihar, in a Bihar incorrect हो जाएगा क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन से पहले आर्टिकल नहीं लगता। Neelu is a naughty girl, Neelu कैसी गर्ल है, नोटी गर्ल है, शरारती लड़की है, तो आ नीलू नहीं लगाएँगे हम, ठीक है, आ नीलू लगाएँगे तो सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है, प्रॉपर नाउन से पहले आर्टिकल नहीं लगता। रूल नंबर सेकंड देखिए, अनकाउंटेबल नाउन, अगर अनकाउंटेबल नाउन है, जिन नाउन को हम नहीं जानते, सॉरी अनकाउंटेबल है जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, उनको क्या है, उनसे पहले हम आर्टिकल नहीं लगाते। जैसे gold, tea, coffee, music, poetry. आपको ध्यान में आ रहा है कि ये पोइट्री, इंफॉर्मेशन, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन होती है ना, जिनको हम फील कर सकते हैं, मोस्टली उनसे पहले भी आर्टिकल नहीं लगता मोस्टली, ठीक है ना, एक आध बार लग जाता है कुछ एक केस में, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट नाउन से पहले भी मोस्टली नाउन एडजेक्टिव का, सॉरी आर्टिकल्स का यूज नहीं होता। और अनकाउंटेबल नाउन है ना, उनसे पहले भी आर्टिकल का यूज नहीं होता, जैसे सिल्वर है, पेट्रोल है, ऑयल है, मिल्क है, इंफॉर्मेशन, ठीक है। लेकिन कुछ एक केस में हो सकता है, कैसे, कुछ एक केस जैसे a glass of water, a gallon of petrol, a piece of advice. तो देखो हमने एडवाइस के साथ आर्टिकल नहीं यूज किया, अ पीस ऑफ एडवाइस, ठीक है, अ ग्लास ऑफ वाटर, ठीक है। लेकिन देखो हमने पिछले सेंटेंस में किया था कि the gold of Nepal, Nepal is cheap, ऐसा सेंटेंस आया था हमारे। आप सोच रहे हैं कि गोल्ड के पास पहले तो आर्टिकल लगता ही नहीं, लेकिन यहाँ पे दा क्यों लगा रखा था, आया होगा ना आपके दिमाग में। तो ये स्पेसिफाई कर रखा है कि नेपाल, वो हम जब डेफिनेट आर्टिकल दा का यूज़ करेंगे ना, तब हम क्लियर कर लेंगे इस कॉन्सेप्ट को। अब ये गोल्ड वैसे सिंपल बात नहीं हो रही, सिंपल बात होती गोल्ड की कि gold is a precious precious metal, तो हम नहीं करते गोल्ड का मतलब ए एन दा का यूज। लेकिन यहाँ पे नेपाल का स्पेसिफाई कर रखा है कि कौन सा गोल्ड है, नेपाल का गोल्ड, तो हमने स्पेस स्पेशल दिखाने के लिए, स्पेसिफाई करने के लिए दा का यूज किया है। वो हम दा के चैप्टर में करेंगे डेफिनेट के आर्टिकल में, ठीक है। Use of A N in this way, in this way हम यूज कर सकते हैं piece of advice, a glass of water, लेकिन अगर सिंपल वाटर हो तो हम यूज नहीं करेंगे। Before plural noun, plural noun यानी बहुवचन जो संज्ञा है उनसे पहले आर्टिकल का यूज नहीं होगा, जैसे children, oxen, sheep, deer, people, ठीक है, बॉयज। बिफोर फूड आइटम, कोई भी खाने का आइटम है उनसे पहले भी हम आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, जैसे give breakfast, before lunch, before breakfast, before lunch, before dinner, after tea, ये सभी खाने के नाम है ना, उनसे पहले हम आर्टिकल यूज नहीं करेंगे। लेकिन ए एन का यूज हम कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? We use A N when an adjective is use before food item. अगर food item, normally food item की बात हो रही है तो हम नहीं करेंगे, लेकिन अगर उनसे पहले एडजेक्टिव दे रखा है, फूड आइटम से पहले एडजेक्टिव दे रखा है, तो हम ए एन का यूज करेंगे। जैसे a good dinner, a delicious breakfast, a nice lunch. देखो ब्रेकफास्ट से पहले हमने नहीं किया, लेकिन ब्रेकफास्ट कैसा है, डिलीशियस, विशेषता बता दी ना, तो एडजेक्टिव से पहले हमने आर्टिकल का यूज किया है, ब्रेकफास्ट से पहले हमने नहीं किया। We don't use A an only before adjective. अगर देखो यहाँ पे एडजेक्टिव किसकी बात कर रहा है, नाउन की बता रहा है ना, एडजेक्टिव विशेषता प्रकट कर रहा है, लेकिन अगर वाक्य में सिर्फ सिंपल एडजेक्टिव ही यूज हो तो हम आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। जैसे ही इज ऑनेस्ट, तो हमने आर्टिकल यूज नहीं किया, हम ऐसे नहीं बोल सकते ही इज एन ऑनेस्ट, ऐसे नहीं बोल सकते, ये सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाएगा। हाँ, अगर यहाँ पे अगर हम नाउन यूज कर दें, मैन, मैन क्या है, नाउन, नाउन की विशेषता बता रहा है एडजेक्टिव, तो हम एन का यूज कर सकते हैं, तब तो करेक्ट हो जाएगा। लेकिन अगर मैन नहीं है तो आर्टिकल भी नहीं है, ठीक है। सिंपल, अगर सिंपल सिर्फ एडजेक्टिव यूज हो और नाउन ना हो, नाउन मिसिंग हो, तो एडजेक्टिव यूज नहीं होगा। देखो पोजेसिव एडजेक्टिव है, डेटरमिनस, सॉरी डेमोन्स्ट्रेटिव है या डिस्ट्रीब्यूटिव है एडजेक्टिव, तो उनसे पहले भी हम आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे। जैसे माई शर्ट, our country, ये क्या है, पोजेसिव, पोजेशन दिखा रहे हैं ना, माई मेरा, अवर, ठीक है। डेमोन्स्ट्रेटिव है जैसे दिस दैट, ठीक है, जो संकेत करे, ये यह है वह है, डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में हमने सीखा था डेमोन्स्ट्रेटिव, ये यहाँ पे एडजेक्टिव की बात होती है, एडजेक्टिव भी डेमोन्स्ट्रेटिव होता है। डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव जिस, जिसे प्रत्येक की बात करें, एवरी गर्ल, ईच गर्ल, वीडियो काफ़ी बड़ी हो गई है, हम डेफिनेट आर्टिकल नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। आज हमने सिर्फ इंडेफिनेट आर्टिकल किया है। अगर आपने स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो। I hope आपको समझ में आ गया हो। वीडियो को दो बार देखिए, अच्छे से समझिए और पढ़ते रहें।